राधे राधे दोस्तों तो आप सब कैसे हैं? स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे, मस्त होंगे। और देखिए हमारे यहाँ छत पे टंकी लगाया जा रहा है मतलब पहले नीचे वाला छत पर था और अभी ऊपर वाला छत पर टंकी लगा रहे हैं क्योंकि बहुत दिक्कत हो गया। और ये देखिए हमारा नया छत जो फूट गया है और शायद इसमें कुछ बीज था, वही बीज अंकुरित होकर जम मतलब पेड़ बन रहा है तो इसीलिए छत फूट गया है। मेरा बेटा यहाँ पर दिखा रहा है, देखिए। और ये टंकी नीचे था ना तो पता है आपको, देखिए कितना गंदा हो गया, हरा हरा हो गया, क्योंकि छत जोन जोन छत पर मतलब कि टंकी रखा था उसी पर रूम बन रहा था तो पानी ऊपर नहीं पहुँचता था, तो हमें मतलब डायरेक्ट पानी चला के पटाना रहता था, कुछ भी कुछ भी काम रहता था तो बहुत देर तक टंकी मतलब मोटर चालू रहता था, तो इसलिए टंकी का ये हाल हो गया। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम लोग का क्या हो गया है ना कि दो तीन सामान छूट गया है, तो सोच रहे कैसे कैसे करें। और हम लोग खुद ही प्लम्बर मिस्त्री को नहीं बुलाए, हम लोग को मतलब कि ये हमारे हस्बैंड है, इनको पता है कि प्लम्बर का काम कैसे किया जाता है, तो ये खुद ही काम कर लेते हैं। जैसे इनको वायरिंग भी आता है और मतलब लाइन वाला भी वायरिंग आता है और पानी वाला भी, तो ये सारा काम खुद ही किए हैं, तो ये भी खुद ही कर रहे हैं और इसीलिए तो हम लोग इनका मदद कर रहे हैं, हम और हमारा बेटा तीनों मिलके ये प्लम्बर वाला काम कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर टंकी लगा दिए, अब इसका कैसे कैसे कनेक्शन करना है, मतलब कैसे पानी नीचे ले जाना है और फिर कितने पाइप चाहिए, तो हम यहाँ पर अपने आप ही कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पर बहुत सारा सामान भी लाया है और बहुत देर हो गया है हमको, मतलब कि बहुत देर हो गया, मतलब मानिए तो एक दिन लगभग पूरा इसमें लग गया है और हम लोग को करते करते पूरा रात भी हो गया है। और अभी देखिए अभी शाम हो गया है, तीन चार बज गया है, लेकिन अभी तक पूरा नहीं हुआ क्योंकि नीचे से टंकी खोलना था, फिर वहाँ से पाइप काट करना था, फिर ऊपर वाला छत पे लाना है और तीन चार नल भी लगाना है। तो रात को तो दस बज गया था तो हम लोग का हुआ है। और अगले दिन है, यहाँ पर देखिए यहाँ से पानी लीकेज हो रहा था, तो कल हम लोग को नहीं पता चला कि यहाँ से पानी लीकेज हो रहा है, लेकिन आज जब छत पे आए तो देखिए यहाँ पर पानी लीकेज हो रहा है, तो वही देखिए यहाँ पर वो पानी लीकेज का बना रहे हैं। और ये टेबल लाए हैं, मतलब टंकी में, टंकी भी हम बोले कि लगले आप यहाँ पर टंकी भी साफ कर दीजिए, क्योंकि फिर टंकी ऊपर लगा है तो नीचे बहुत दिन से साफ नहीं हुआ था और छः महीना करीब पहले हुआ था तो टंकी गंदा हो गया था। तो यहाँ पर देखिए टंकी भी हमारा साफ हो गया है चारों तरफ, इधर देखिए बिल्कुल काला हो गया था, तो यहाँ पर देखिए टंकी भी हम लोग साफ कर ली है। अब बस इसको अच्छी तरीके से पानी को भर देना है और जो गंदा पानी है वो देखिए यहाँ पर सारा निकाल दिए है। और अब यहाँ पर देखिए दोपहर हो गया है, मतलब कि एक दिन तो हम लोग का पूरा कल लग गया था और आज भी मतलब कि दो तीन घंटा लग गया। देखिए यहाँ पर ऐसे वायरिंग हो गया है ऊपर में।
और यहाँ पर भी देखिए, इधर भी सीढ़ी के पास ही नीचे पाइप गया और हम बहुत देर से बैठे बैठे यहाँ पर तंग हो रहे थे तो हम यहाँ पर नींबू ला के और वो खा रहे थे। सोचे यहाँ पर बैठे बैठे क्या करेंगे, लाइए। और ये देखिए, हमारा छत कुछ नीचे, ऊपर से ऐसे दिखता है, देख रहे हैं आप। और ये पाइप गया है नीचे। और पहले वाला वायरिंग तो उधर हुआ था, देखिए उधर छत पे कोने में, जहाँ पर ये टंकी है उसका उस साइड बिल्कुल भी कोने में टंकी रखा हुआ था, आप देखे होंगे। और अब इधर, और ये देखिए हमारे छत पर से कुछ अगल बगल में ऐसे दिखता है अच्छा दिख रहा है ना? तो ये भी ठीक है और हरा भरा भी दिख रहा है। और टंकी अंदर भी साफ़ हो गया अब बाहर टंकी भी साफ़ करने के लिए हम बोल लिए हैं कि बाहर भी टंकी को साफ़ कर दीजिए। और बाहर भी हरा हरा पूरा बहुत सारा काई लग गया था तो उसको भी यहाँ पर देखिए बाहर भी हम टंकी साफ़ कर लेते हैं। और नीचे रखने की वजह से ज़्यादा ही टंकी में काई लग गया था तो इसीलिए ऊपर ला के रखे और छत भी हमारा खाली हो जाएगा। और जब छत खाली हो जाएगा तो पूरा हमारा पेड़ पौधा भी अच्छी तरीके से सरिया लेंगे यहाँ पर देखिए। और ये देखिए ऊपर वाला नल में पानी भी आ रहा है और टंकी में भी अब पानी भर देते हैं क्योंकि पानी कल से टंकी में नहीं भराया था तो दिक्कत हो रहा था बहुत पानी का। तो इसीलिए अब टंकी में भी पानी भर देते हैं क्योंकि लाइन वाइन का ठीक नहीं, कखनी कटेगा नहीं कटेगा। और अभी इसी ऐसी हमारे तरफ़ बहुत सारा लाइन का काम चल रहा है तो इसलिए लाइन बहुत कम ही रहता है। और इसीलिए तो टंकी अंदर से पूरा अच्छी तरीके से साफ़ हो गया है, बाहर से थोड़ा थोड़ा साफ़ करना। तो देखिए हमारा टंकी कैसे साफ़ है और कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। और बहुत जगह आपको पाइप दिख रहा है गंदा जैसा तो पुराना ही पाइप है, वही हम यूज़ किए हैं। जहाँ जहाँ हम लोग को घाटा है, वहीं हम नया पाइप लगाए हैं, नहीं तो पुराना ही पाइप हम यूज़ किए क्योंकि पाइप हमारा बिल्कुल पहले एक साल पहले ही नीचे लगा था तो अभी पाइप ठीक ही है तो इसीलिए हम बोले साफ़ कर लेते हैं। तो देखिए चारों तरफ़ टंकी भी साफ़ कर देते हैं और पाइप है उसको भी हम लोग साफ़ कर लेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं। और ये ब्रश है और साबुन और जो बर्तन धोते हैं उसी जुन्ना जो रहता है उसी की मदद से यहाँ पर हम सारा टंकी साफ़ कर लिए। साफ़ हो रहा है, धूपा भी आज थोड़ा किया हुआ है तो धूपा भी लग रहा है। और नीचे भी देखिए ये ऐसे पाइप गया है इसी तरीके से मतलब आपको पूरा दिखा देते कि कैसे कैसे हमारा पाइप नीचे गया है और ऊपर भी आया है। और देखिए हमारा छत कैसा लग रहा है। और यही कोना में पहले टंकी हमारा रखा हुआ था तो यहाँ पर से अब हटा लिए हैं और इधर अब गमला हम रखेंगे। तो चलिए दिखाते अब ऐसे हमारा वायरिंग हो गया, देखिए यहाँ से ऐसे गया है, देखिए, और ये पीछे से ऐसे लग गया है, चला गया है। और यहाँ पर जो पहले नल था, अब यहाँ पर फिर से नल दे दिए, लेकिन ये ये नीचे से हटा के दे दिए ऊपर से, और ऐसे पाइप ऊपर गया है, देखिए वहाँ पर। ये सीढ़ी के पीछे से अब देखिए टंकी के पाइप गया है, टंकी में गया है, एक नल यहाँ लगाया है।
और यहाँ पर एक डायरेक्ट जो मोटर चलता है उसका नल लगा है। और ये हमारा बाथरूम है, जो नया वाला बाथरूम बना है तो इसमें भी देखिए ऊपर झरना वाला है और नो, दो, और दो नल नीचे भी दिए हैं यहाँ पर देखिए इधर इधर, और एक बंद किया हुआ है जिसमें वो फ्लैश वाला होता है, वो वाला भी नल हम बंद कर दिए हैं। और अभी दो नल यहाँ पर लगा दिए हैं और अभी झरना भी नहीं लगा है और अभी बाथरूम में काम बहुत सारा बचा हुआ है तो इसीलिए अभी बहुत काम बचा हुआ है तो इसलिए नहीं हुआ। ये देखिए छत पर अगले दिन का है, देखिए टंकी भी पूरा साफ हो गया है ना, पूरा अच्छी तरीके से टंकी भी साफ हो गया, ये नल पाइप सब अच्छी तरीके से साफ हो गया। तो देखिए हमारा अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी हम ऐसा वीडियो डालें तो आपको उसको नोटिफिकेशन मिल जाए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और देखिए कैसा लगा हमारा ये वीडियो यहाँ पर देखिए, और ये हम कुछ ऐसे ईंटा लगा दिए ताकि पाइप नीचे नहीं जाए। तो जो हम लोग को घर में जैसे हुआ उसी तरीके से हम कर, हम लोग कर लिए हैं। और ये देखिए हमारा टंकी भी बहुत अच्छा से सेट हो गया। तो आप बताइएगा कि अच्छा से हुआ है कि नहीं। देखिए पूरे आपको दिखा देते हैं। और अभी हम छत पर आए हैं रिकॉर्ड करने, मतलब कि, और इस वीडियो में बोलिएगा कि आप नहीं दिखती हैं क्योंकि हम खुद ही रिकॉर्ड कर रहे हैं तो फिर हम नहीं नज़र कभी आते हैं। तो चलिए ये हमारा पूरा टंकी साफ हो गया और पूरा पानी का वायरिंग का भी काम हो गया है बहुत अच्छी तरीके से। और ये काम हम लोग खुद ही किए, नहीं तो इतना काम में कम से कम पाँच हज़ार मिस्त्री ज़रूर चार्ज करता। तो अभी हमारे घर में घर बन रहा है और पैसा का इसी तरीके का दिक्कत है, तो हम लोग खुद ही कर लीजिए। ये देखिए हमारा नीचे वाला छत कैसा दिख रहा है, आपको ज़रूर देखिए क्या क्या पेड़ है, आपको पता लग रहा है। तो अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा। ये देखिए छत हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।